जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा कुछ इस प्रकार है। पठे बोले गुणित नाना, जे बितान विधि कुशल सुजाना। विधि बंदित है कीने आरंभा, बिरचे कनक कदल के खंभा। उन्होंने अनेक कारीगरों को बुला भेजा, जो मंडप बनाने में कुशल और चतुर थे। उन्होंने ब्रह्मा की वंदना करके कार्य आरंभ किया और पहले सोने के केले के खंभे बनवाए। हरित मनहि के पत्र फल, मधुम राग के फूल। रचना देख विचित्र अति, मनु बिरंच कर भूल। हरी हरी मणियों के पत्ते और फल बनाए तथा पद्य राग मणियों के फूल बनाए। मंडप की अत्यंत विचित्र रचना देखकर ब्रह्मा का मन भी भूल गया। बेनु हरित मणिमय सब कीन्हे, सरल सपरब परहि नहीं चीन्हे। कनक कलित यही बेली बनाही, लखी नहीं परई सपरन सुहाई। बाँस सब हरी हरी मणियों के सीधे और गांठों से युक्त ऐसे बनाए जो पहचाने नहीं जाते थे। सोने की सुंदर नाग बेली बनाई जो पत्तों सहित ऐसी भली मालूम होती थी कि पहचानी नहीं जाती। तही के रच पच बंधी बनाए, बिच बिच मुक्ता दाम सुहाए। मानिक मरकत कुल से पिरोजा, चीर कोरी पच रचे सरोजा। उसी नगर नागबेल की रचकर और पच्ची कारी करके बंधन बनाए। बीच बीच में मोतियों की सुंदर झालरें हैं। मणिक, फरे, हीरे और फिरोजे इन रत्नों को चीर कर, कोर कर और पच्चीकारी करके इनके कमल बनाए। किए भ्रंग बहुरंग विहंगा, गुंजहि कूजहि पवन प्रसंगा। सुर प्रतिमा खम्बन गढ़ी काढ़ी, मंगल द्रव्य लिए सब ठाड़ी। भौरे और बहुत रंगों के पक्षी बनाए, जो हवा के सहारे गूंजते और गूंजते थे। खंभों पर देवताओं की मूर्तियाँ गढ़कर निकाली, जो सब मंगल द्रव्य लिए खड़ी हैं। चौके भांति अनेक पुराई, सिंदूर मणिमय सुहज सुहाई।
गज मुक्ताओं के सहज ही सुहावने अनेकों तरह के चौक पुराए। सौरभ पल्लव सुभग सुठे किए नील मणि कोरी, हेम बौर मरकत घवरी, लसत पाट मैं डोरी। नील मणि को कोर कर अत्यंत सुंदर आम के पत्ते बनाए, सोने के बौर और रेशम की डोरी से बंधे हुए पन्ने के फले, फलों के गुच्छे सुशोभित हैं। रचे रुचिर बर बंद निवारे, मनहु मनोभव फंद सवारे। मंगल कलश अनेक बनाए, ध्वज पताके पट चमर सुहाए। ऐसे सुंदर और उत्तम बंदरवार बनाए, मानो कामदेव ने फंदे सजाए हों। अनेकों मंगल कलश और सुंदर ध्वजा पताका पर्दे और चंवर बनाए। दीप मनोहर मन मैं नाना, जाय न बरन विचित्र भिताना। जही मंडप दुल्हन बैदेही, सो बरने असीमत कभी के जिसमें मणियों के अनेकों सुंदर दीपक हैं, उस विचित्र मंडप का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता। जिस मंडप में श्री जानकी जी दुल्हन हो, किस कवि की ऐसी बुद्धि है जो उसका वर्णन कर सके। दुलहु राम रूप गुण सागर, शोभितान तुहि लोके उजागर। जनक भवन कै शोभा जैसी, ग्रह ग्रह प्रतिपुर देखहि तैसी। जिस मंडप में रूप और गुणों के समुद्र श्री रामचंद्र जी दूल्हे होंगे, वह मंडप तीनों लोकों में प्रसिद्ध होना ही चाहिए। जनक जी के महल की जैसी शोभा है, वैसी शोभा नगर के प्रत्येक घर की दिखाई देती है। जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा में बस इतना ही। हर हर महादेव।